टेकनो केमन 30, केमन 30 सेरीज में सबसे सस्ता और बेसिक वेरियंट है लेकिन सबसे ज़ाद अपगरेड जही वाला स्मार्टफोन परवाइड करता है और इस वक्त बजट में चार फेक्टर्स ऐसे हैं जिनकी वज़े से ये वाला स्मार्टफोन मेरा फेवरेट बना हुआ है औ बॉक्स के अंदर ही टेकनो केमन 30 आपको एक अच्छी क्वालिटी का हार्ड ग्लास केस परवाइड करता है उसके इलावा एक प्रोटेक्टर प्लास्टिक का अलरेडी अप्लाइड है स्क्रीन पे दूसरा ग्लास प्रोटेक्टर बॉबाइल फोन के बॉक्स के अंदर प्रवाइड किया गया है तो अन्बॉक्सिंग एक्स्पिरियंस स्मार्फोन का कम्प्लीट है अब यह वाला स्मार्फोन तीन कलर में अवेलिबल है मेरे पास जो यहां पे है सौर्ट वाइड है उसके लावा आइसलेंड ब्लैक कलर है और तीसरे जो मेरा फेवरेट कलर है सार स्मार्फोन को कम्प्लीट बनाती है पहले नबर पर टेकनो की कैमर स्रीज में यह पहला स्मार्ट फोन है बेसिक वरियंट जो ग्लास की बैक के साथ आता है जिसकी विज़े से यहाला स्मार्फोन होल्ड करने में इन हैंड फील जो देता है वह काफी प्रीमियम है दुसरे कि मुबाइल फोन अगर आप फिलिप भी रखते हैं तो नोटिफिकेशन जाते हैं तो आपको पता चल जाएगा तुसरे नबर पर कैमर स्रीज चुके कैमरा पर काफी फोकस करती है तो इसके कैमरा के आस पास जो फील दी गई है साइड एकसेज वाली एक तो इसके विज़ मुबाइल फोन क्योंकि काफी फास चार्जिंग को स्पोर्ट करता है और अगर आप बहुत जादा गर्मी वाली जगह पे रहते हैं मुबाइल फोन आपका कूल रहेगा क्योंकि यहां से यह वाला स्मार्टफोन हीट को डिसिपेट कर सकता है डिजाइन में चौती चीज ड टेकनो कैमन जो basic variant होता है उसमें पहली बार IR blaster भी प्रवाइड किया गया है तो रिमोट वगयर की जो असेसरी होती है उनको आप कंट्रोल कर सकते हैं डिजाइन में कोई भी चीज मिसिंग नहीं है सिम स्लोट की बात करते हैं तो दो सिम कार्ड के साथ मेमरी कार्ड भी का 120Hz refresh rate के साथ FHD plus display AMOLED display परवाइड किया गया है जहां पे 1000 nits की maximum brightness देकने को मिल जाती है इन डिस्प्ले फिंगर पर स्कैनर है जैसे मैंने पहले बताया किसी किसम की bezels नहीं है 89% के आसपास screen to body ratio यह वाला smartphone आपको परवाइड करता है तो डिस्प्ले का experience इस smartphone का का काफी premium ह 393 की pixel per inch density होने के वज़े से जो colors है pictures है काफी sharp feel होती है always on display परवाइड किया गया है लेकिन जिए 10 seconds बाला always on display है तो उस चीज़ को आपने mind में रखना है overall इस smartphone का display चाहिए आप दूप में लेके जाते हैं indoor में जूज करते हैं high brightness toggle भी परवाइड किया गया है तो अगर आप पेज़ दूप में होते हैं उस toggle को on कर लेना है mobile phone insanely bright है आपको दूप में भी इस screen को देखने में किसी किसम का मसला नहीं आएगा तो तीन डिपार्टमेंट से smartphone के जो special है उनकी मैंने बात कर ली unboxing experience दूसरे नबर पे smartphone का design तीसरे पेस का display चौतर डिपार्टमेंट जो स्मार् वाट की charging परवाइड करता है इसके competition में जातर स्मार्टफोन 33 वाट की या maximum 45 वाट की charging को स्पोर्ट करते हैं यह वाला स्मार्टफोन 70 वाट की charging को स्पोर्ट भी करता है और box के अंदर आपको charger भी परवाइड किया गया है इस charger के विज़े से 0 से 100% तक इस smartphone की बैटरी को आ है बाइपास चार्जिंग को स्पोर्ट करता है चार्जिंग स्पीड को आप कंट्रोल कर सकते हैं तो बैटरी और चार्जिंग स्पीड का maximum output लेने के लिए सारे options भी टेक्नो ने software में परवाइड की हैं तो यह वाली चार डिपार्टमेंट्स थे इस smartphone के जो मेरे favorite हैं और इ यह परवाइड करने वाला यह पहला smartphone है उसके साथ 2MP का depth sensor है सामने 50MP का auto focus selfie camera परवाइड किया गया है अब आई विश यहां पे 8MP का ultra wireless परवाइड कर दिया जाता लेकिन 50MP का जो main camera है उससे आप 2X पे क्योंकि digitally crop करता है तो 2X पे portrait भी ले सकते हैं वीडियो recording भी कर सकते हैं और इस smartphone के camera को special इसकी specifications नहीं बनाती है टेकनो ने sony के साथ collaboration की है क्योंकि जो skin tones, dynamic range और colors तीन strong department sony के cameras के होते हैं मैंने काफी smartphone यूज की हैं जो sony के sensors के साथ आते हैं तो sony की image processing टेकनो camera 30 में integrate की गई है यहापे कुछ samples आपको show कर देता हूँ आप अंदाजा लगा सकते है initial impressions में जो इस smartphone से मैंने pictures clicking हैं उनमे dynamic range काफी अच्छी तरह से balance कर लेता है skin tones especially जैसे मैंने बताया selfies की बात करते हैं या back cameras की बहुत अच्छी तरीकी से pick करता है colors अच्छे होते हैं ना ही ज्यादा over sharpen करता है और ना ही बहुत ज्यादा over saturated होते हैं especially smartphone की जो night time की camera performance है OIS के विज smartphone पे easily upgrade कर सकते हैं किसी किसम का आपको regret नहीं होगा तकरीबन हरी department में टेकनो ने टेकनो camera 20 से टेकनो camera 30 को upgrade कर दिया है इस smartphone में 100 megapixel का mode भी provide किया गया है जिस पे अगर आप click करके picture click करते हैं तो बहुत ज्यादा details देखने को मिलती हैं काफी raw से picture click करता है यानि के image processing ज्यादा smartphone का देते हैं 1080p 30fps पे बहुत stable footage यह वाला smartphone आपको provide करता है और वीडियो में colors को भी retain करता है dynamic range को भी balance कर लेता है exposure adjustment टेकनो ने seriously जो sony के साथ image processing के साथ collaboration की है इस smartphone के camera's इस price range पे one of the best cameras बन जाते हैं हाँ यहाँ पी ultra wide lens नहीं है लेकिन जो camera's provide किये गए है especially जो selfie camera है तो यह व video है detection कैसी है colors कैसे हैं आपको आवाज कैसी आ रही है microphone का pickup कैसा है सारी चीज़ों का आईडिया आपको लग जाएगा मैं क्योंकि वीडियो शूट कर रहा हो तो मुझे बता नहीं है लेकिन इतना बता है कि cut out सभी तरह से कर रहा है और colors skin tones काफी accurate हैं बिलकुल real लग रही है और यहाँ पे एक निशान भी बन किया रहा है आई autofocus वाला आई को tracking करने वाला फीचर है जिसकी विज़े से ये blur बहुत अच्छे तरीके से कर पा रहा है पिछली बाद शायद 8MP का या 16MP का camera टेकनों ने प्रवाइड किया था उसको काफी upgrade करके 50MP का autofocus के साथ जो sensor प्र के video लेते हैं front camera से बहुत अच्छी usable footage ये वाला smartphone आपको provide करता है जिसकी विज़े से आप इसको videos recording के लिए भी easily use कर सकते हैं इसका detailed camera review मैं जल्दी चैनल पे upload करूँगा तो अगर आपको Tecno Camon 30 के बारे में या किसी भी smartphone के बारे में detail में जाना है वीडियो को like करके चैनल को subscribe के bell icon को press करके और पे click कर लें thank you so much अब इस smartphone के camera से front और back पे आप maximum 2 के 30 fps पे video recording कर सकते हैं और जो book के video है वो 720p 30 fps पे support करता है और अगर आप optical image stabilization का भरपूर maximum फाइदा उठाना चाहते हैं तो 1080p 30 fps उस चीज़ के लिए best resolution है अब 2 के 30 fps पे इस विज़े से यह वाला smartphone kept है क्य provide किया गया है इस price chain पे बाकी सारे smartphones भी इसी प्रोसेसर के साथ आते हैं काफी powerful प्रोसेसर है 30-40 fps के आसपास आप तक्रीबन सारी games को अच्छी settings पे enjoy कर पाएंगे out of the box android 14 के साथ high us version 14 के साथ आता है अब high us 14 में टेक्नो ने बहुत ज़्यादा अप्ग्रेड्स प्रोइड की उनको update किया गया है gallery में और file manager में आपको ward को option मिल जाता है यानि के आप चीजों को hide करना चाते हैं privacy में रखना चाते हैं तो रख सकते हैं apps को hide कर सकते हैं settings को जो इसका section है मुझे काफी ज़्यादा खुबसूत लगा है काफी colorful भी है और काफी ज़्यादा modern feel होता है तो इस charging speed के section में charging को control करने के लिए भी AI smart feature है और उसके लावा जो टेक्नो में assistant है allow इसको टेक्नो ने काफी improve कर दिया है अगर आपने कुछ भी पूछना है कोई भी चीज generate करवानी है तो इनका assistant यहाँ पे मैंने सामने रखा हुआ है इसको भी आप use कर सकते हैं तो AI की features first attempt में जित वाला smartphone मेरे पास आया है एक update 780CMB के आसपास मुझे audit receive हो चुकी है जिसके विज़े से इसका security patch है वो update हुआ है UI में छोटे मोटे अगर कोई bugs थे वो fix किये गये है मुझे तो idea नहीं हुआ क्योंकि मैंने जैसे ही mobile phone ओपर किया मुझे update आ गई तो मैंने उसको update कर लिया तो आपे 12GB RAM के साथ 256GB storage का combination प्रवाइड किया गया है UFS 2.2 की storage टेक्नो Camon 30 में देखने को मिलती है उसके लबा कुछ important details की बात करें तो वोटे की support वाला smartphone प्रवाइड करता है 4G देखने को मिलती है 4G plus carrier recognition मैं टेली नौर की sims यूज़ करता हूँ तो यहां पे फिलाल मुझे शो नहीं हुई उसके लबाए headphone jack प्रवाइड किया गया है dual noise cancelling mics देखने को मिल जाते हैं जिसके वज़े से call quality स्मार्टफून की काफी अच्छी है WhatsApp पे voice notes अगर आप भेजते हैं तो वो काफी clear quality में जाते हैं और 4G पे signal strength स्मार्टफून की काफी amazing है तो यह वाली सारी कहा utilization भी सबसे कम price पे टेक्नो कैमन 30 परवाइड करता है 12GB 256GB RAM का जो variant है पाकिस्तान में 63,000 के price में launch हुआ है डिसकाउंट के बाद तकरिबन 60,000 के आसपास देखने को मिल जाएगा तो बज़ेट में यह वाला स्मार्टफून मेरे खाल में काफी solid option है आपकी क्या राय है इस स् तक के तो हो तो बलाए रऊ, तो में जाएपक्क नचक वढगने को स।।ूक कर तो कर दो में गाय हाँ लिख है ।।।।